ओके, सो इस वीडियो में मैं आपको क्या पढ़ाने वाला हूँ पहले ये बता देता हूँ। इस वीडियो में मैं ब्रह्मपुत्र रिवर सिस्टम पढ़ाऊंगा पूरा, उसका ड्रेनेज सिस्टम क्या है, कहाँ से बहती है, कौन सा एरिया है। ओके, लास्ट वीडियो में मैंने कहाँ तक ख़त्म कर दिया, गंगा का पूरा ड्रेनेज सिस्टम पढ़ा दिया है। सो इस वीडियो में आपको ब्रह्मपुत्र का पढ़ाऊंगा। पढ़ाने से पहले मैं आपको पहले नॉर्थ ईस्ट जो स्टेट है वो बता देता हूँ। देखो सात स्टेट ये हैं, कौन से, पहला यहाँ से देखते हैं। ओके, अरुणाचल प्रदेश फर्स्ट है, फिर देन आपका असम है, थर्ड नागालैंड है, फोर्थ मणिपुर है, फिफ्थ मिजोरम और सिक्स्थ आपका त्रिपुरा, देन मेघालय सेवन। ये जो सात कहलाते हैं ये आपका सेवन सिस्टर्स हो गई, ठीक है, ये आपका सेवन सिस्टर हो गई, प्लस एक आपका सिक्किम भी आता है, ठीक है। तो पूरा एट स्टेट किस में आते हैं आपके, एट स्टेट ये वाला पार्ट कहलाता है नॉर्थ ईस्ट, ठीक है। मतलब नॉर्थ ईस्ट मतलब उत्तर पूर्वी वाले जो स्टेट हैं आपके, ठीक है, ये आपकी डायरेक्शन उत्तर हो गई और ये हो गई पूर्वी, ठीक है। उत्तर पूर्वी वाले जो स्टेट हैं ये कितने हैं, एट स्टेट हैं, ठीक है, सेवन सिस्टर प्लस एट, ये समझ में आ गया होगा। अब मैं इस वीडियो में आपको जो भी क्वेश्चन आए हुए हैं, आ सकते हैं, पूरा डिटेल में बताऊंगा। अब ब्रह्मपुत्र रिवर देखते हैं, ठीक है। तो ब्रह्मपुत्र रिवर का जो ओरिजिन है, जो ब्रह्मपुत्र का रिवर का ओरिजिन है वो कहाँ से होता है, आंगसी ग्लेशियर, ठीक है। आपको एक कई जगह आंगसी ग्लेशियर लिखा मिलेगा, कई जगह क्या मिलेगा, चेमयुंगदुंग ग्लेशियर मिलेगा, जो कि कैलाश रेंज का पार्ट है। तो ये मत सोचना कि ये सही कि ये सही, नहीं, हमें दोनों याद करके चलना है। जो भी आएगा, देखो दोनों एक साथ नहीं आएगा, ठीक है। अगर दोनों एक साथ आता है, सपोज कभी आ जाता है, तो आप ये वाला सेलेक्ट करना है, क्योंकि ज़्यादातर जगह पर ये मिलता है, ठीक है। तो क्या है, कहाँ से निकलती है, आंगसी ग्लेशियर या चेमयुंगदुंग, ठीक है। तो कहाँ की, कैलाश रेंज से निकलता है, ठीक है, कैलाश रेंज का ये पार्ट है। मैं इसको अभी और बहुत अच्छे से बताऊंगा, ठीक है। इसका पुराना नाम, प्राचीन नाम क्या है, जो कि संस्कृत में मेंशन है, ठीक है। संस्कृत में आ, संस्कृत में आपको मिलेगा इसका पुराना नाम क्या, लौहित्य मिलेगा, ठीक है, लौहित्य, लौहित्य आपको ये मिलेगा, ठीक है। तो समझ में आ गया कहाँ से निकलती है, आंगसी ग्लेशियर से निकलती है या चेमयुंगदुंग ग्लेशियर से निकलती है, जो कि कैलाश रेंज का पार्ट है। और इसका प्राचीन नाम क्या है, लौहित्य है, ठीक है। अब देखो इसकी लेंथ की बात कर लेते हैं। तो लेंथ आपको जो इंटरनेट में आप जब सर्च करोगे तो ज़्यादातर ये लेंथ मिलेगी, ठीक है, पर एनसीईआरटी में आज भी ये दी हुई है। लेंथ भी दोनों याद करके चलना है, हालांकि लेंथ बहुत कम पूछा जाता है, फिर भी कभी पूछ लिया गया तो ये नहीं सोच ये नहीं सोचना है कि लेंथ नहीं पूछ सकते हैं। तो देख, याद रखना है दोनों लेंथ, ये दोनों गिवन है, आपको ज़्यादातर जगह ये मिलेगी और एनसीईआरटी ये लेता है। तो कई बार क्या होता है ना कि एनसीईआरटी का जो आंसर होता है वो कंसीडर किया जाता है। तो आप दोनों लेंथ आपको याद करना है, थ्री एट्टी और ट्वेंटी ट्वेंटी एट एट्टी, ठीक है, दोनों याद करना है। मैंने बता दिया दोनों कहाँ कहाँ दिया है। कुछ और फैक्ट देख लेते हैं। वर्ल्ड की नाइन्थ लार्जेस्ट है। लार्जेस्ट का मतलब उस दिन भी मैंने बताया था आपको, उस लेक्चर में भी बताया था कि वॉल्यूम से होता है। लार्जेस्ट का मतलब होता है वॉल्यूम से, मतलब कितना पानी लेकर आती है ना, और लॉन्गेस्ट का मतलब होता है कि कितना लेंथ ट्रेवल करती है, है ना। लॉन्गेस्ट का मतलब लेंथ से है और लार्जेस्ट का मतलब वॉल्यूम ऑफ वाटर से है कि वाटर कितना, पानी कितना लेकर आती है अपने साथ। तो नाइन्थ हो गया और फिफ्थ हो गया। बहुत ज़्यादा रिलेवेंट नहीं है, था मुझे पता था इसलिए मैंने बता दिया है, इतना रिलेवेंट नहीं है। ओके, सो ये यहाँ से निकलती हुई पहले ये तिब्बत वाले पार्ट में ट्रैवल करती है ना, तिब्बत वाले पार्ट में ट्रैवल करती है, तिब्बत या चाइना, ठीक है, चाइना या तिब्बत दोनों आप कह सकते हैं। तो तिब्बत वाले पार्ट में ट्रैवल करते हुए ये पहुंचती है कहाँ पर, नामचा बरवा। उससे पहले देखो तिब्बत में इसका याद नाम क्या है, ये याद रखना है। तिब्बत में इसका नाम क्या है, इसका नाम है शांगपो, ठीक है। ये क्वेश्चन झारखंड पीएससी का मैंने लिख दिया, देखो झारखंड पीएससी का है तो डेफिनेटली कभी ना कभी आ सकता है, किसी भी एग्जाम में आ सकता है। तो तिब्बत वाले रीजन में इसको क्या बोला जाता है, सांगपो बोला जाता है तिब्बत वाले रीजन में, ठीक है, या तिब्बत लैंग्वेज में इसे सांगपो बोला जाता है। चाइना इसे क्या कहता है, इसे बोलता है यारलंग। आपको दोनों नाम मिल जाएंगे, पूरा नाम मिल जाएगा आपको, यारलंग जांगबो मिल जाएगा, पर आप यारलंग भी याद रखो और यारलंग जांगबो भी याद रखो, दोनों याद रखो, दोनों नाम से आ सकता है। तो तिब्बत वाले रीजन में इसका क्या नाम है, देखो इसके नाम मैंने ये बता दिया कितने नाम से ये जानी जाती है, एक दो तीन चार, ये आपको याद रखना है, मैं चारों समझाऊंगा ब्रह्मपुत्र के कितने कब कहाँ क्या क्या नाम है, ठीक है। तो तिब्बत वाले पार्ट में सांगपो, चाइना में यारलंग जांगबो, हिंदी वाले से हिंदी से लिख लेंगे, ये क्वेश्चन मैं बता दिया कब आएगा, ठीक है। तो ये तिब्बत या चाइना वाले पार्ट में ये नाम हो गया। अभी ये ऐसे यहाँ से आगे मूव करते हुए पहुंचेगी नामचा बरवा, ये पर्वत है, ठीक है, ये पर्वत है। नामचा बरवा एक्चुअली क्या है, ये टरेन है यहाँ का ऐसा कि ये यू टर्न लेती है। यहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे, मैं अच्छे से समझाऊंगा क्यों कैसे बनते हैं। तो ये यहाँ से सीधा यू टर्न लेके इंडिया आती है, ठीक है, यू टर्न लेके, ऐसा पहाड़ों का ऐसा ये समझ लीजिए कि आप ऐसा टोपोग्राफी है इसकी, टोपोग्राफी का मतलब कि यहाँ की, यहाँ का डिज़ाइनिंग ऐसा है, कुछ पर्वतों का डिज़ाइनिंग ऐसा है कि ये यू टर्न ले लेती है सीधे, ठीक है, याद रखना है, ये यू टर्न याद रखना है कहाँ पर लेती है। सो ब्रह्मपुत्र यू टर्न कहाँ पर लेती है, नामचा बरवा पे लेती है, ठीक है। नामचा बरवा पर यू टर्न लेने के बाद ये कहाँ पहुँच जाती है, ये पहुँच जाती है आपकी एंट्री लेती है कहाँ पर, अरुणाचल प्रदेश पर। अरुणाचल प्रदेश में ये ना जैसी एंट्री लेती है, देखो मैं इसको अच्छे से दिखाऊंगा, ये वाला जो पूरा रीजन है ना, ये हिली रीजन है, मतलब ये माउंटेनियस पूरा रीजन है, यहाँ पे पूरा पर्वत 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 ऐसे हैं, ठीक है। यहाँ से मैदान शुरू होता है, यहाँ से प्लेन शुरू होता है। तो जब ये एंट्री लेती है अरुणाचल प्रदेश में और पर्वत वाले क्षेत्र में रहती है, तब इसका नाम है, क्या नाम है इसका, सियांग, ठीक है, याद रखना। जब पर्वत वाले क्षेत्र में तब इसका नाम सियांग है, और जब ये मैदानी क्षेत्र में पहुंच जाएगी तब इसका नाम हो जाएगा दिहांग, याद रखना, ठीक है। या अभी तक इसका क्या नाम था यहाँ पर, यारलांग जांगबो था, ये अरुणाचल प्रदेश में आके पहुंची सियांग नाम से या दिहांग नाम से, और मोर स्पेसिफिकली पहाड़ों वाले जब रीजन में, अरुणाचल प्रदेश के पहाड़ों वाले रीजन पे थी तो सियांग नाम था इसका। जब ये मैदानी क्षेत्र में आई तो इसका नाम दिहांग हो गया। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार आ चुका है, मैं मेंशन ही नहीं कर पाऊंगा कि ये क्वेश्चन कितने बार आ चुका है, ठीक है। सो सियांग हो गई, फिर दिहांग हो गई। अब ये बता देता हूँ ये रीजन कैसे डिवाइडेड है। अच्छा पहले ये इसके बता देता हूँ, ठीक है। ये मेन स्ट्रीम किस, किस नाम से आई, दिहांग नाम से। ये यहाँ पर मिलती है सादिया टाउन में। सादिया टाउन कहाँ पर है, असम में। आपको कई जगह सादिया टाउन लिखा मिल जाएगा, कहाँ पर, अरुणाचल प्रदेश में। कई जगह का मतलब है लूसेंट में आपको सादिया टाउन बताया गया है कहाँ पर, अरुणाचल प्रदेश पर नहीं है सही, ठीक है। असम में ही याद रखना, ये आसा, आपका असम का रीजन है, ठीक है। असम में सादिया टाउन असम में मिलती है कौन कौन सी नदी? दिहांग जो आपकी मेन स्ट्रीम ब्रह्मपुत्र ही है, जिसका दिहांग और सियांग दोनों नाम है, ठीक है। उससे आकर मिलती है दिबांग, ये नाम याद रखना कंफ्यूजिंग है पर बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उससे आकर मिलती है दिबांग और यहाँ से आकर मिलती है लोहित। अब देखो ये कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आईएएस की प्री 2016 में आ चुका है, ठीक है। क्या आ चुका है कि किन तीन रिवर से, तीन रिवर से मिलती है क्या ब्रह्मपुत्र। अब जब सादिया टाउन में कौन कौन सी तीन रिवर मिलेंगी, कौन कौन सी तीन रिवर मिलेंगी? दिहांग, दिबांग और लोहित, ठीक है। दिबांग, दिबांग कहाँ से निकलेगी? इंडो चाइना बॉर्डर से निकलेगी। इनका ओरिजिन इंपॉर्टेंट नहीं है इसलिए बहुत ज़्यादा स्पेसिफिक नहीं बताया है। ये ईस्टर्न तिब्बत से निकलेगी, ठीक है। तिब्बत वाला रीजन भी अभी पूरा दिखाऊंगा, ठीक है। ईस्टर्न तिब्बत से निकलेगी ये, ईस्टर्न तिब्बत से निकलते हुए ये मिलेगी असम में। असम और अरुणाचल प्रदेश की बॉर्डर पे आपको मिलेगा सादिया टाउन करके। तो सादिया टाउन में जब ये तीनों रिवर स्ट्रीम मिलेंगी तब से उसका नाम पड़ेगा ब्रह्मपुत्र। तो क्या आपको पता चला? पहला नाम था इसका शांगपो, then Yarlung Zangbo, फिर आया नाम दिहांग, फिर इसका नाम आया ब्रह्मपुत्र। ओके, ब्रह्मपुत्र नाम कब आता है मैंने लिख दिया है, दिहांग दिबांग प्लस लोहित, ठीक है। दिहांग दिबांग प्लस लोहित, ये तीनों का जब सादिया टाउन पे ये तीनों का कॉन्फ्लुएंस होता है, जब तीनों का मर्जर होता है, जब तीनों का संगम होता है, तब ये बनती है ब्रह्मपुत्र, ठीक है। अभी मैं इसको थोड़ा और अच्छे से दिखा देता हूँ, ठीक है। देखो, हाँ ये वाला है, ये जो आपकी स्ट्रीम आ रही है देखना, ये देखो, ये पूरा आपका असम वाला रीजन है, ये आपका ये अरुणाचल प्रदेश है, ठीक है, ये असम है, ठीक है। ये वाला जब पहाड़ों से आई है, दिख रहा है ये टरेन पूरा दिख रहा होगा आपको, देखो पहाड़ दिख रहे हैं, ये ये जो छोटे छोटे दिख रहे हैं ना, ये पहाड़ों की चढ़ाई है, ठीक है। ये तो ये दिख रहा है ना। और यहाँ से जब ये मैदानी क्षेत्र में, अरुणाचल प्रदेश है ये, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश के कुछ महा मैदानी जब क्षेत्र में आएगा तो इसका नाम दिहांग हो जाएगा। इससे पहले इस रिवर का नाम क्या था? सियांग था, ये मैंने बताया है। तो ये आपकी मेन स्ट्रीम ब्रह्मपुत्र है, याद रखना, ये मेन स्ट्रीम ब्रह्मपुत्र है। ये सादिया टाउन में मिलती है किससे? दिबांग से, और यहाँ लोहित से मिलती है। देखो सादिया टाउन कहाँ पर है? असम में है। ये काफ़ी अच्छे से दिखा दिया मैंने। तो जब ये तीनों यहाँ पर मिलती है तब इसका नाम यहाँ से ब्रह्मपुत्र रिवर हो जाता है। अब देखो ब्रह्मपुत्र रिवर, यहाँ से ये ब्रह्मपुत्र रिवर चलेगी। यहाँ पे एक और फैक्ट देख लेते हैं, ये ब्रेडेड रिवर का ब्रह्मपुत्र जो है, ब्रह्मपुत्र जो है वो ब्रेडेड रिवर का सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है। अभी बता देता हूँ ब्रेडेड रिवर क्या होती है। देखो जब गंगा पढ़ रहे थे तो आपको एक मोटा सा स्ट्रीम दिखा होगा ना, एक धारा, एक मुख्य धारा दिखी होगी, पर ये कभी मुख्य धारा बनाकर नहीं चलती है। देखो ये कितने पार्ट में डिवाइडेड है, ये जो आपको ये जो ये जो स्ट्रक्चर दिख रहा है ना, ये कितना टूटा हुआ पार्ट दिख रहा है। अभी जब आप गूगल इमेज देखोगे ना तो ये काफ़ी ज़्यादा जूम करके देखोगे तो कभी मेन स्ट्रीम, कभी एकदम मोटी सी स्ट्रीम आपको नहीं दिखेगी, ये ऐसी छोटे छोटे पार्ट में डिवाइडेड चलती है। तो ये जो स्ट्रक्चर बनता है, है ना, ये जो स्ट्रक्चर बन रहा है यहाँ से यहाँ तक पूरा जो स्ट्रक्चर बन रहा है, ये आपका कहलाता है क्या? गुम्फित या ब्रेडेड रिवर कहलाता है, ठीक है। गुम्फित सरिता मतलब गुम्फित रिवर या ब्रेडेड रिवर का सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है कौन सा, ब्रह्मपुत्र। मैंने कॉन्फ्लुएंस समझा दिया है, ये दिहांग है, ये दिबांग है और ये लोहित है, ये तीनों सादिया टाउन, ये आपका सादिया टाउन जो असम में, ये तीनों मिल गए तो उसके बाद ये ब्रह्मपुत्र कहला गया, ठीक है। ब्रेड ब्रह्मपुत्र जो है वो ब्रेडेड रिवर का सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है। ब्रेडेड रिवर का स्ट्रक्चर भी मैंने यहाँ दिखा दिया है, ये ऐसा, ठीक है, जो मेन स्ट्रीम एक, एक धारा बना के नहीं चलेगी, ऐसे टूटी फूटी धारा में, छोटी छोटी धारा में रहेगी, ठीक है। ये हो गया आपका ब्रेडेड रिवर हो गया और ये कॉन्फ्लुएंस हो गया, ठीक, ठीक है। ये कहाँ पर पहुँच गई अब रिवर, आपकी रिवर पहुँच गई है आ, सादिया टाउन पे, ये इसका नाम पड़ चुका है ब्रह्मपुत्र, ठीक है। इतना होपफुली समझ में आ गया होगा। देखो कई जगह ऐसा होगा कि मैं कुछ नाम आ, हिंदी में लिखा नहीं हूँ यहाँ पर, पर हिंदी में बोलूँगा ज़रूर, सो आप उसे लिख लेना, ठीक है। जब ये मैं पीडीएफ प्रोवाइड कराऊंगा आपको तो उसमें आप एडिट कर लेना, मतलब प्रिंट करा के आपको जैसे भी आपको जैसे भी कन्वीनियंट लगे, जैसे भी आपको ईजी पड़े आप वो कर लेना। हर जगह मैं हो सकता है नहीं लिख पाऊंगा, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखो अब ये कब आया है, मैंने ये बता दिया है, प्री में आया था, तो ये इंपॉर्टेंट है। क्या क्या, दिहांग, दिबांग और लोहित तीनों मिलके बन गई सादिया टाउन पे ब्रह्मपुत्र। अब ये ब्रह्मपुत्र कहलाएगी, यहाँ लिख दिया है। अब इसके बाद पड़ेगा असम में डिब्रूगढ़, ठीक है, और एक जगह पड़ेगा लखीमपुर। तो ये दोनों कौन सी जगह है, डिब्रूगढ़ और लखीमपुर काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उसके बीच में ये देखो टूटेगी तो ऐसे बहुत जगह पे, ब्रेडेड रिवर है तो मैंने पहले ही बताया ये बहुत ज़्यादा ऐसे टूटे हुए पार्ट में ही चलेगी ना, ब्रेडेड रिवर है तो, या तो गुम्फित सरिता गुम्फित रिवर है तो ये ऐसे ब्रेड टूटे हुए पार्ट पे ही चलेगी। पर ये तो दो मेन स्ट्रीम एक जगह जब टूटती है तो एक आइलैंड बीच में बनता है। आइलैंड क्या होता है, ठीक है, द्वीप क्या होता है, जो चारों ओर से पानी से घिरा हो, यहाँ पानी, यहाँ पानी, यहाँ पानी, यहाँ पानी, यहाँ पानी, सब जगह से पानी से घिरा हुआ है, ठीक है। जैसे अंडमान है अपना, है ना, और क्या बोलते हैं निकोबार है, लक्षद्वीप है, तो वो होता है क्या, द्वीप होता है। तो ये एक मात्र ऐसा द्वीप है जो रिवर में बनता है। वो सब कहाँ बना है, वो सब बना हुआ है, वो सारे कहाँ बना हुआ है, आपका समुद्र में बना हुआ है। पर एक लैंड के अंदर, मतलब लैंड, लैंड मास पे रिवर के कारण बनने वाला एक मात्र ऐसा आइलैंड है। कौन सा, कौन सा आइलैंड है ये, मंजूली आइलैंड है, ठीक है। ये किसके किसके बनता है, जब ब्रह्मपुत्र दो पार्ट में डिवाइड होगी, कौन सा, एक मेन नाम इसका ब्रह्मपुत्र रहेगा, दूसरे का नाम रहेगा खेरकुटिया, ठीक है। जो ऊपर वाली नॉर्थ वाला जो इसका स्ट्रीम का नाम रहेगा, नॉर्थ वाली शाखा का नाम रहेगा वो खेरकुटिया रहेगा, नीचे वाली का ब्रह्मपुत्र रहेगा। ये दोनों ऐसे डिवाइड हो जाएंगी और डिवाइड होके जो आइलैंड बनाएंगी, याद रखना जो डिवाइड होके आइलैंड बनाएंगी उसका नाम है मंजुली, ठीक है, आइलैंड है, ठीक है। और ये आइलैंड याद रखना दुनिया का लार्जेस्ट है, one of the largest island है, रिवर आइलैंड है। इसको किससे याद रखना है, इसको याद रखना है रिवर आइलैंड से, ये इंपॉर्टेंट है बहुत, है ना। कहाँ पर बनता है, असम पर बनता है, मंजुली आइलैंड असम पर बनता है, एकमात्र रिवर आइलैंड है, सबसे बड़ा रिवर आइलैंड है, ये याद रखना है, ठीक है। ब्रह्मपुत्र बनाती है इसे।
मंजुली आइलैंड बनाने के बाद आपकी रिवर फिर से ये मिल जाएगी लखीमपुर पे। तो याद रखना है कहाँ पर, डिब्रूगढ़ और लखीमपुर के बीच में ये आइलैंड बनता है, ठीक है। और ये आइलैंड रिवर आइलैंड है, याद रखना है, असम में है और लार्जेस्ट रिवर आइलैंड है, ठीक है, ये याद रखना है, ओके। यहाँ से पहुँचते हुए लखीमपुर से ये क्रॉस हो जाएगी, ये पहुँचेगी काजीरंगा। काजीरंगा इसके नीचे है, याद रखना है। काजी देखो नेशनल पार्क में मैं तो पढ़ाऊंगा ही, पर यहाँ बताने का मतलब ये है ना कि आपको रिवाइज होता जाएगा उतनी बार, ठीक है। तो काजीरंगा कहाँ पर है, सबसे पहले ये याद रखना कि असम पर है, ठीक है। जब असम पर है, जब हम नेशनल पार्क पढ़ेंगे और नेशनल पार्क से जब क्वेश्चन आएंगे तब बताऊंगा ही कि कौन सी पीएससी या कौन से वनडे एग्जाम में आया। अभी ये याद रखना है कि ब-, ब्रह्मपुत्र के साउथ में पड़ता है आपका काजीरंगा। काजीरंगा फेमस क्यों है ये याद रखना है, वन हॉर्न रेनोसेरस के लिए, ठीक है। एक सींग वाले जो रेनोसेरस होते हैं इसके लिए काजीरंगा काफ़ी ज़्यादा फेमस है, ठीक है। तो ये भी याद रखना है, ये भी क्वेश्चन बनता है कि काजीरंगा किसके लिए फेमस है, तो वन हॉर्न रेनोसेरस के लिए फेमस है, ठीक है। एक सींग वाले जो रेनोसेरस होते हैं, ठीक है। तो ये पेंडेमिक जो कोरोना के कारण जो भी प्रॉब्लम आया ना, ये, अ, इस नेशनल पार्क ने काफ़ी झेला है, क्योंकि इनकी जो मेन इनकम थी ना वो टूरिस्ट के ही कारण थी, तो वो जो बंद हो गया उसके कारण इसे बहुत ज़्यादा फाइनेंशियल क्राइसिस हुआ है काजीरंगा नेशनल पार्क को, ठीक है। उसके बाद एक, अ, यहाँ से रिवर जब हम, अ, tributaries पढ़ेंगे तब पढ़ेंगे बेसिकली इसको बहुत अच्छे से, पर अभी याद रखना है कि केमेंग, अ, ठीक है, एक रिवर है कौन सी, केमेंग, ठीक है। ये कौन सी राइट बैंक tributaries है किसकी, ब्रह्मपुत्र की। वो आकर मिलती है तेजपुर में, और तेजपुर में जहाँ पर मिलती है वहाँ पर एक नेशनल पार्क है नामेरी, ठीक है, जो कि आसाम और अरुणाचल प्रदेश की बॉर्डर में मिलेगा आपको। कौन सा, नामेरी नेशनल पार्क। मैंने हिंदी में लिखा, आपको लिखना है तो लिख सकते हैं आप। तो याद रखना नामेरी और काजीरंगा दोनों आसाम में है। नामेरी किसके किनारे है, कामेंग रिवर के किनारे। जब तेजपुर में वो मिलती है किससे, ब्रह्मपुत्र से मिलती है, ठीक है, ओके। ये, ये पहुंच गई, कहाँ पर पहुंच गई, गुवाहाटी के पास पहुंच गई। एक चीज़ और बता देता हूँ, इंपॉर्टेंट नहीं है इसलिए ज़्यादा मैंने अच्छे से लिखा नहीं है। लुइट नाम इसका क्या है, लोकल नाम है असम में। लोकल नाम, लोकल नाम क्या है ब्रह्मपुत्र का, लुइट बोलते हैं, ठीक है। तो ये भी आपको लिखना होगा तो लिख लेना। कभी ये मैंने, मैंने देखा नहीं कि कभी ये क्वेश्चन आया है, ठीक है, पर ठीक है लिखना हो तो आप लिख सकते हो। गुवाहाटी में याद रखना ये इंपॉर्टेंट है कि गुवाहाटी में इसका क्या जो, जो इसका रिवर ये काफ़ी ज़्यादा नैरो हो जाएगा, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा सकरा हो जाएगा, एक किलोमीटर बचेगी, नहीं तो ये इतनी ब्रॉड है, ये सबसे ज़्यादा ब्रॉड रिवर है, याद रखना, ये बहुत चौड़ी रिवर, ठीक है, बहुत चौ-, चौड़ी रिवर है। लेकिन ये गुवाहाटी में आके इसका हाल क्या हो जाएगा, ये एक किलोमीटर वाइड रह जाएगी, ठीक है, गुवाहाटी में, गुवाहाटी के पास में, ठीक है। फिर ब्रह्मपुत्र ऐसे करते हुए पहुंचेगी आपकी असम के धुबरी में, ठीक है। तो क्या क्या याद रखना है, ये यहाँ पे पहुंच गई धुबरी में, धुबरी से ये स्टेट को क्रॉस कर जाएगी, बांग्लादेश पहुंच जाएगी, ठीक है, बांग्लादेश पहुंच जाएगी। धुबरी ये इंपॉर्टेंट है याद रखना, धुबरी से क्रॉस करते हुए धुबरी जो है लास्ट पड़ेगा कहाँ पर, आपके असम पर पड़ेगा, ठीक है, ये क्रॉस कर जाएगी आपका बांग्लादेश में। अब बांग्लादेश में पहुंचने के बाद इसका अलग सीन है, है ना।
ओके, सो ये अब आपको क्या मैंने कहाँ तक बता दिया, मैंने ये बता दिया कि ब्रह्मपुत्र एग्जिट कहाँ से करेगी, धुबरी से एग्जिट करेगी इंडिया को, इंडिया को छोड़ के ये चली जाएगी कहाँ पर, बांग्लादेश में, है ना। अब इसका ये फोर्थ नाम, पहले मैंने क्या बताया था, तिब्बत में से शांगपो बोला जाता है, चाइना में से यारलांग जांगबो बोला जाता है, इस रीजन में इसका नाम ब्रह्मपुत्र पड़ता है। उससे पहले दिहांग या सियांग रहता है, और दिहांग या सियांग जब दो रिवर और से मिलती हैं, किससे किससे, लोहित से मिलती हैं, आपको रिवाइज करा देता हूँ ना, लोहित से मिलती हैं और दिबांग से मिलती है, दिबांग से मिलती हैं, तो आपका ब्रह्मपुत्र नाम हो जाता है। अब जैसे ही अब निकलती है बांग्लादेश पहुंचती है, तीस्ता से मिलती है। तीस्ता कहाँ से निकलती है, सिक्किम से निकलते हुए वेस्ट बंगाल, इसका ये याद रखना है कौन कौन से स्टेट से निकलती है, ठीक है। तो सिक्किम से वेस्ट बंगाल से निकलते हुए जब ये बांग्लादेश में मिलती है ब्रह्मपुत्र से, जहाँ पर मिलती है उसके बाद से इसका नाम कहला जाता है जमुना, ठीक है। तो ये याद रखना है, ब्रह्मपुत्र का जो नेक्स्ट नाम अब हो गया है बांग्लादेश में, वो हो गया है क्या, जमुना, ठीक है। और जमुना और गंगा, ये गंगा है आपकी, ठीक है। गंगा जब कहाँ पर पहुँचती है, बांग्लादेश में पहुँचती है, तो उसका नाम हो जाता है पद्मा, ठीक है। और ये पद्मा, पद्मा मतलब गंगा और जमुना मतलब ब्रह्मपुत्र, जब पद्मा और जमुना मिलते हैं कहाँ पर, चांदपुर में, किससे, मेघना से, तब इस पूरी रिवर का नाम पड़ जाता है मेघना, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है। सो यहाँ से क्या पता चलता है, ये मेघना नाम से आ जाती है ना, तो मेघना की ट्रिब्यूटरीज क्या क्या हो गई, पद्मा और जमुना हो गई। ट्रिब्यूटरीज मतलब जो उनको आके मिल रही हैं। उसके बाद जिस रिवर का नाम चलेगा, सपोज इसका पद्मा नाम चलता तो पद्मा की ट्रिब्यूटरीज मेघना कहला जाती, लेकिन मेघना नाम चल रहा है इसलिए मेघना की ट्रिब्यूटरी क्या क्या है, पद्मा और जमुना, या पद्मा का दूसरा नाम इंडिया में क्या है, गंगा, ठीक है। ये याद रखना गंगा है, ठीक है। ओके, सो गंगा और ठीक है, और पद्मा और जमुना कहाँ पर मिलती हैं, ये मिलती हैं गोलुंदू, ठीक है, गोलुंदू, गोलुंदू घाट पे मिलती हैं जमुना और पद्मा मिलती हैं। और चांदपुर पे किससे मिल जाते हैं, ये मिल जाती हैं आपके आ, मेघना से मिल जाती है। और मेन स्ट्रीम ये मेघना जब पहुंच जाती है, समुद्र में पहुंच जाती है, मतलब बे ऑफ बंगाल में पहुंच जाती है डेल्टा बनाते हुए। अब जब डेल्टा बनाती है तो यहाँ पे आइलैंड बनते हैं। आइलैंड बताने का क्या मतलब है, यहाँ पे दो लाइन, दो आइलैंड बहुत इंपॉर्टेंट है। ये इंडिया के साथ है, याद रखना, ये बांग्लादेश की बॉर्डर है, इंडिया की बॉर्डर है। तो इनकी बॉर्डर पे एक पड़ता है न्यू मूर आइलैंड पड़ता है। ये आइलैंड इसलिए बता रहा हूँ, ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहता है डिस्प्यूट के कारण, विवाद चलता रहता है इस पर, ठीक है। इंडिया बांग्लादेश का विवाद चलता रहता है, इसलिए ये आइलैंड जो इंपॉर्टेंट है न्यू मूर आइलैंड है। तो आपसे इसकी लोकेशन डायरेक्ट पूछी जा सकती है कि कहाँ पर है, या पूछ सकते हैं बे ऑफ बंगाल में है, अरेबियन सी में है, ठीक है। ये ऐसे क्वेश्चन बहुत बन, बनते हैं, तो याद रखना है कि न्यू मूर आइलैंड कहाँ पर है आपका, डिस्प्यूटेड आइलैंड है, विवादित आइलैंड है, किस कहाँ पर है, ये बांग्लादेश में है, ठीक है। और एक ये भी रहता है, ये भी न्यूज़ में काफ़ी ज़्यादा रहता है, भा-, भाषण चार आइलैंड। आइलैंड तो देखो बहुत सारे हैं, ठीक है, यहाँ पर बहुत सारे ऐसे आइलैंड बनेंगे क्योंकि डेल्टा बनाती है ना, डेल्टा बनाने के कारण बहुत सारे आइलैंड बनेंगे। तो इंपॉर्टेंट क्या क्या है, भाषण चार है जो कि कहाँ पर पड़ता है, इस वाले रीजन पे पड़ता है, ठीक है। और लेफ्ट वाले रीजन पे या तो वेस्टर्न रीजन में पड़ता है कौन सा, न्यू मूर, और ईस्टर्न रीजन में पड़ता है भाषण चार पड़ता है, है ना। ये समझ में आ गया हो। तो ब्रह्मपुत्र में अब मैंने क्या क्या बता दिया, मैंने होपफुली ये सब बता दिया है। अब ब्रह्मपुत्र एक क्वेश्चन और बहुत इंपॉर्टेंट बनता है कि अभी एक क्वेश्चन और इंपॉर्टेंट क्या बनता है ये कि ब्रह्मपुत्र किस किस कंट्री से निकलती है, तो कंट्री काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उत्तर प्रदेश पीएससी में ये कई बार क्वेश्चन पूछा हुआ है कि कंट्रीज़ का, तो कंट्रीज़ याद रखना है, तिब्बत चाइना कह लो इसे, ठीक है। तो तिब्बत पहली कंट्री आपकी तिब्बत है, ठीक है, देन आपकी इंडिया है, देन आपकी बांग्लादेश है। ये ये तीन कंट्री से निकलती है, इसे चाइना भी कह सकते हैं, ठीक है। तो ये याद रखना है कि आपका तिब्बत है, इंडिया है और बांग्लादेश है। तो ये क्वेश्चन बहुत बनता है, तो ये भी याद रखना है। तो इसका ड्रेनेज सिस्टम जो है वो कौन कौन सा है, ठीक है। तो ये सब मैंने पढ़ा दिया। एक चीज़ और, हाँ, असम जो है यहाँ पर, यहाँ पे एक ट्राइब रहता है बोडो, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वैसे सभी को पता होगा, बोडो लैंड की डिमांड करते रहते हैं कि उनको अलग से चाहिए। तो बोडो ट्राइब रिलेवेंट मेरे को नहीं, अभी बता देता हूँ, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, मुझे मिला है इसलिए मैं इसे बता देता हूँ। तो बोडो ट्राइब इसको क्या कहती है, भुलथम बुथूर कहती है। किसको, रिवर को कहती है। कौन सी रिवर को, ये रिवर बोडो ट्राइब इसे क्या कहती है, जो कि असम की ट्राइब है, असम की असम का एथनिक ग्रुप है, ठीक है, ये जातीय कुछ जातीय समूह, एथनिक ग्रुप को शायद जातीय समूह कहते हैं। तो बोडो जो ट्राइब है इसे क्या कहती है, भुलथम बुथूर कहती है। और इसका मतलब होता है making of gurgling sound. Gurgling का मतलब होता है जब आप गरारे लेते हैं ना पानी के, जब आपको सर्दी वर्दी हो जाती है तो गरारे लेते होंगे, तो वो जो साउंड निकलता है वो गर्गलिंग साउंड होता है। और जब पानी बहुत तेज बहता है, ठीक है, पानी जब बहुत तेज बहता है तो भी गर्गलिंग साउंड बनता है। तो इसका ये मतलब है। याद करना याद कर लो, इतना रिलेवेंट नहीं है अभी बता देता हूँ, ये भी उतना रिलेवेंट नहीं था, ठीक है। और ये ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ वैसे भी मैंने बता दिया है, ठीक है। और ये रिवर काफ़ी ज़्यादा, ये याद रखना, काफ़ी ज़्यादा ये रिवर क्या लेकर आती है, अवसाद, सेडिमेंट लेकर आती है। क्यों? क्योंकि ये वाला रीजन ढाल है। जब अभी हम राइट बैंक tributaries पढ़ेंगे ना तो पता चलेगा सारी ऐसी बहती हैं, ठीक है, सारी ऐसी बहती हैं ना। तो ये वाला, ये वाला ऊंचा पोर्शन है, ये वाला ऊंचा पोर्शन है जो, और ये वाला ढाल पे है, तो सारी रिवर ऐसी बहेंगी, ठीक है। Left bank right bank tributaries जब देखेंगे वो तब समझ में आएगा। ये सब समझा दिया है। यहाँ पर एक और फैक्ट जान लो, ये तो मैं जब माउंटेन्स पढ़ाएंगे तब पढ़ेंगे तब तब इंपॉर्टेंट है, बट अभी इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि रिवीजन होता रहता है, ठीक है। तो कंचनजंगा जो कि थर्ड की कहाँ पर मिलेगी, कंचनजंगा आपको बॉर्डर पर मिलेगी। किसकी बॉर्डर पर मिलेगी? नेपाल और सिक्किम की बॉर्डर पे, या नेपाल या इंडिया की बॉर्डर पे मिलेगा कंचनजंगा। कंचनजंगा क्या है, क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि ब्रह्मपुत्र बेसिन, ठीक है, ब्रह्मपुत्र जो अपवाह तंत्र है, मतलब ब्रह्मपुत्र जितने से निकलती है ये ब्रह्मपुत्र का अपवाह तंत्र है, ठीक है। तो ब्रह्मपुत्र जो बेसिन में जो सबसे जो हाईएस्ट पीक है, सबसे हाईएस्ट जो चोटी है वो आपकी कंचनजंगा में है। तो कभी पूछ सकता है ऐसा ना कि ब्रह्मपुत्र बेसिन में कौन सी सबसे ऊंची है, ठीक है। तो कंचनजंगा हाईएस्ट है किसमें, ब्रह्म, ब्रह्म, ब्रह्मपुत्र बेसिन में है या अपवाह तंत्र में है, ठीक है। बेसिन को अगर कुछ और बोलते हैं तो आप मुझे हिंदी में बता दीजिएगा। वैसे मैं ये सब छोटे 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 जोग्राफिकल टर्म होते हैं ना, बेसिन हो गया आपका और ड्रेनेज सिस्टम हो गया, और भी जैसे बहुत सारी चीज़ें हैं, उसका मैं कभी सेपरेट वीडियो में सारी चीज़ें बता दूंगा। और वर्ल्ड की ये कंचनजंगा क्या है, थर्ड हाईएस्ट है, ठीक है। तो वर्ल्ड की थर्ड हाईएस्ट है ब्रह्मपुत्र बेसिन की या ब्रह्मपुत्र अपवाह तंत्र की, मतलब इस एरिया की हाईएस्ट है, ये याद रखना है, ठीक है। अभी जो क्वेश्चन अब जो आए हैं वो डिस्कस कर लेता हूँ, हालांकि मैंने बता दिया देखो कहाँ कहाँ क्या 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 आया है, ठीक है। फिर भी अब जो क्वेश्चन मेनली बनते हैं, सो एक क्वेश्चन था आईएएस में था आपका कि ये जो जो मैं ये जो आपका टर्न है, इस टर्न को क्या बोलते हैं ना, ये जो यहाँ पर मूर्ति है, ये नामचा बरवा पे जो मूर्ति है, तो इसको, इस टर्न को क्या बोलते हैं, ये आपका I S pre 2011 में आया था। अब ये मत सोच लेना कि I S में आया तो नहीं आएगा, नहीं, अब ये फैक्ट बन चुका है तो फैक्ट में आपको पूछ सकता है, किसी भी एग्जाम में पूछ सकता है, ठीक है। तो इसे क्या बोलते हैं, सिंटेक्सियल बेंड बोलते हैं। याद रखना हिमालय ऐसे फैला हुआ है, जम्मू कश्मीर से लेके आपके अरुणाचल तक, तो ये दो बार मुड़ता है ऐसे, ये भी मैं बता रहा हूँ आपको, दो बार मुड़ता है। यहाँ पे मुड़ता है नामचा बरवा पे मुड़ता है, नामचा बरवा पे मुड़ता है, ठीक है। यहाँ पे मुड़ता है नंगा पर्वत पे, जो कि आपके कहाँ पर पड़ता है, इंडिया की पार्ट में, लेकिन पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में पड़ता है, गिलगित बाल्टिस्तान में पड़ता है नामचा बरवा। तो दो बार ये याद रखना है, दो बार ये आता है टर्न, है ना, सिंटेक्सियल टर्न है ये, सिंटेक्सियल बेंड है। हिंदी में क्या कहते हैं आप ये देख लो, मैंने लिख दिया, हेयर पिन टर्न भी कहते हैं, ठीक है। क्या है, अक्ष, अक्ष संघीय मोड़ है ये, ठीक है, अक्ष संघीय मोड़ है। तो ये, ये आ गया था I S pre 2011 में। क्या आया था ये कि ये जो टर्न है उसका नाम क्या है, नाम डायरेक्ट नहीं पूछा था, चार ऑप्शन दिया था कि इनमें से ये किस के कारण ये टर्न हुआ है, तो उनमें से जो ऑप्शन एक था वो सिंटेक्सियल बैंड के कारण ये टर्न आता है, ठीक है। ठीक है, एक्स्ट्रा में मैं बता देता हूँ कि ये टर्न दो बार आपको मिलेगा। देखो एक इंडस के कारण ये बन रहा है, एक इंडस के कारण ये बन रहा है, और एक ये देखो दो बार, ये पूरा एक्सटेंशन है ऐसे किसका, हिमालय का, ठीक है, ये इंडिया है, ये हिमालय का, तो एक यहाँ पे इंडस पे बनेगा और एक ये ब्रह्मपुत्र पे दो बार बनेगा। ये दिखा देता हूँ, एक नंगा पर्वत पे बनता है सिंटेक्सियल बैंड, एक नामचा बरवा पे बनता है, ठीक है। तो ये दोनों याद रखना है, ठीक है, एक वेस्ट में बनता है और एक ईस्ट में बनता है। अब यहाँ पे भी इंपॉर्टेंट है, ये याद रखना। अभी तक क्या पढ़ रहे थे, ये आपकी कौन सी रिवर है, ब्रह्मपुत्र, और ये जो पूरा पठार है याद रखना तिब्बत का पठार है, जो कि चाइना का पार्ट है। तो तिब्बत के पठार से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं कि कौन-कौन सी रिवर निकलती हैं, तो एक बार मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो ये मानसरोवर लेक है, यहाँ से बहुत सारी रिवर निकलती हैं। ये क्वेश्चन कई बार आया, देखो बिहार पीएससी 1994 में आया है और कई बार आ चुका है ये। तो मानसरोवर लेक से आपसे पूछते हैं कि कौन-कौन सी रिवर निकलती है, तो याद रखना है ब्रह्मपुत्र निकलती है, ये निकलती है कहाँ, सतलज इसी से निकलती है, इसी से आपकी इंडस निकलती है। सबके स्पेसिफिक नाम है, जैसे राकस लेक से ये निकलती है, सबके स्पेसिफिक नाम है। पर आपको मोटा माटी याद रखना है कि तिब्बतन प्लेट्यू से आपकी ब्रह्मपुत्र भी निकलती है और सतलज भी निकलती है और इंडस भी निकलती है। और बहुत स्पेसिफिकली देखें तो मानसरोवर लेक के आसपास से ये सारी सारी निकलती हैं, ठीक है। तो क्या यहाँ पर ऐड कर लेना है कि ये मानसरोवर लेक के पास से निकलती है, याद रखना है, ठीक है। और, आ, स्पेसिफिक पूछेंगे तो ग्लेशियर्स मैंने बता दिए हैं क्या क्या नाम है, प्राचीन नाम भी बता दिए हैं, ठीक है। अब देखो अभी इसमें और क्या क्या क्वेश्चन बनते हैं, इतने से नहीं होता ना, इत-, बहुत सारा चीज़ें आती है। तो देखो इंडस है कहाँ से निकलती है, तिब्बतन प्लेट्यू से सारी रिवर याद रखना है, ब्रह्मपुत्र निकलती है, सतलज निकलती है, इंडस निकलती है, और क्या अब क्या निकलती है, इरावती निकलती है, सालवीन निकलती है, मेकोंग निकलती है, यांगसे निकलती है और येलो निकलती है। येलो तो अपने आप में इंपॉर्टेंट है, तो याद रखना है तिब्बतन प्लेट्यू से कौन कौन सी रिवर निकलती हैं, इंडस, सतलज, ब्रह्मपुत्र, इरावती, सालवीन, मैकोंग और यांगसे, और क्या निकलती है आपकी, येलो निकलती है, येलो रिवर निकलती है। तिब्बत, ये एक फैक्ट लूसेंट में आपको मिल जाएगा, आप देख सकते हैं वहाँ पर, ठीक है। तो तिब्बत के पठार को, तिब्बत के प्लेट्यू को क्या बोलते हैं, रूफ ऑफ द वर्ल्ड कहते हैं, ठीक है, रूफ ऑफ द वर्ल्ड कहते हैं, ये लिख लेना, इतना इंपॉर्टेंट तो मुझे नहीं लगता, फिर भी पूछ सकता है अगर फैक्ट दिया हो तो। तो इसे roof of the roof of the world कहते हैं, ठीक है। रिवर बता दिया कौन कौन सी निकलती है, मानसरोवर लेक के आसपास से तीन रिवर निकलती हैं, ये क्वेश्चन बनता है, इंडस, सतलज और आपकी निकलती है क्या, ब्रह्मपुत्र। छोटी रिवर भी कर्णाली निकलती है, कर्णाली का इंडिया में नाम मैंने बता चुका है, घाघरा पड़ जाता है, ठीक है, घाघरा रिवर इसी का पड़ जाता है। ओके, होपफुली ये समझ में आ गया होगा, और तो कुछ इसमें बताने लायक नहीं है। ओके, इसका पीडीएफ अगर आपको चाहिए, जो भी मैं पढ़ा रहा हूँ, जितना भी पढ़ाता हूँ उसका अगर पीडीएफ चाहिए तो आपको वे फॉरवर्ड ये मैंने डाल दिया है इसलिए ताकि आपको पता चल जाए। ये telegram channel है, ठीक है, telegram channel है, अभी तो सब्सक्राइबर बहुत कम है पर मैं अपडेट इसको करता रहता हूँ, जो भी कुछ वीडियो बनाता हूँ तो सारा पीडीएफ इस पर डाल देता हूँ। तो आप वे फॉरवर्ड ऐसे टाइप करेंगे, ये वाला फ़ोटो आएगा, ये ऐसा नाम है, तो आपको पीडीएफ ही सारे मिल जाएंगे, ठीक है। उसमें मैं क्या क्रोम पे चलता नहीं है इसका लिंक, जब मैं डालता हूँ ना क्रोम पे तो चलता नहीं है, इसलिए मैंने डायरेक्टली बता दिया, आपको सर्च करना पड़ेगा अगर पीडीएफ चाहिए है तो। होपफुली ये समझ में आ गया होगा।